नमस्कार, मेरा गांव मेरी खबर देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रंजना सिंह राठौड़। शुरुआत करेंगे फिरोजाबाद की खबर के साथ, जहां पर पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। पुलिस ने यहां पर अवैध असला फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया और साथ ही 5 आरोपियों को भी गिरफ्तार कर लिया है। मौके से अधबना असले भी उन्होंने बरामद किए। तस्वीर आपको दिखा रही है, यही वो आरोपी जो पुलिस की गिरफ्त में है। अब इनसे पूछताछ की जा रही है। खबर बलिया से, जहां पर असलों के साथ बर्थडे मनाते हुए एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। बर्थडे सेलिब्रेशन पर युवकों की दबंगई वीडियो में साफ तौर पर नजर आ रही है। कार पर रखकर तलवार से बर्थडे केक काटा गया। युवक ने असले से जमकर हर्ष फायरिंग भी की, जिसके बाद पुलिस ने केस दर्ज कर एक युवक को गिरफ्तार भी कर लिया है। मनियर थाना क्षेत्र के बड़की बारी गांव का यह मामला। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, लाल रंग के घेरे में देखिए किस प्रकार यहाँ पर कार पर केक रखा गया। बड़ी तादाद में कई अन्य युवक वहां पर मौजूद है। तलवार से केक काटा गया, उसके बाद हर्ष फायरिंग भी की गई। तो वहीं बांदा के थाना नगर कोतवाली इलाके में कुएं में लाश मिलने से हड़कंप मच गया। 5 घंटों की मशक्कत के बाद पुलिस ने शव को कुएं से बाहर निकाला। लाश सर और एक पैर कटा उसका हुआ था और सर लाश के साथ यहां पर बरामद नहीं हुई है। सर कटा होने की वजह से लाश की शिनाख्त नहीं हो सकी है। फिलहाल पुलिस ने शव की शिनाख्त करने की कोशिश कर रही है, तो वहीं पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। खबर गाजियाबाद के लोनी थाना इलाके से, जहां पर लॉकडाउन के दौरान भी स्विमिंग पूल में करीब 100 लोग तैर रहे थे। इतनी बड़ी भीड़ यहां पर देखकर किसी ने पुलिस को जानकारी दी। पुलिस ने कोरोना काल में इतने लोगों की भीड़ देखकर तुरंत यहां पर रेड की। पुलिस के मुताबिक यहां के संचालक को पकड़ लिया गया है और बाकी लोगों की जांच की जा रही है। तो वही सवाल ये भी खड़ा होता है कि क्या सारा लॉकडाउन पालन करवाने की और कोरोना प्रोटोकॉल की जिम्मेदारी पुलिस और प्रशासन पर ही है? लोगों की जिम्मेदारी क्या है? युवा चेतना की ओर से लगातार 32 दिनों से बलिया के मालदेवपुर मोड़ पर जनता की रसोई के माध्यम से गरीब, वंचित और जरूरतमंद लोगों को भोजन करवाया जा रहा है। स्वामी अभिषेक ब्रह्मचारी एवं युवा चेतना के राष्ट्रीय संयोजक रोहित कुमार सिंह लगातार बलिया और आसपास के लोगों तक भोजन पहुंचा रहे हैं। स्वामी अभिषेक ब्रह्मचारी ने कहा कि युवा चेतना का उद्देश्य है गरीब और वंचित की सेवा।
लखनऊ के महानगर इलाके की काला कांकर कॉलोनी इन दिनों चर्चाओं में है। यहां रहने वाले तमाम लोगों ने अपने घरों के बाहर दीवारों पर पोस्टर चस्पा किए हैं और घर बिकाऊ है ये लिखा है। इंडिया न्यूज के सहयोगी रवि कुमार ने काला कांकर कॉलोनी के लोगों से खास बातचीत की और जाना कि आखिरकार क्यों ये लोग मजबूर हैं खुद के घर को बेचकर जाने को। ऐसे में करीब 51 घर हैं बताए जा रहे हैं जो लोग यहाँ के आसपास के नाले पर बसी बस्ती के लोगों से इस कदर परेशान है कि उन्हें अब घर बेचना ही अंतिम विकल्प के रूप में नजर आ रहा है। लोगों की माने तो यहाँ पर नाले पर बसी बस्ती के लोगों को अराजकता में लोगों का जीना माहौल कर दिया है। देर रात तक लोग हुड़दंग करते रहते हैं, महिलाओं का बेटियों का घरों से निकलना दूभर हो गया है। और ऐसा नहीं है कि लोगों ने इसकी शिकायत नहीं की है, शिकायत तो न की होती पर शिकायतों पर महज दिलासा मिला है, अब तक कुछ नहीं हुआ है। सुरक्षा के लिहाज से कॉलोनी के लोगों ने सीसीटीवी कैमरे भी लगवाए पर यहाँ पर उनके भी तार काट दिए गए।
यूं तो अगर मकान की बिक्री करनी होती है तो उसके लिए इश्तहार दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर अगर बात करें तो लोगों ने घरों के बाहर लिख रखा है कि भवन बिकाऊ है, इच्छुक व्यक्ति संपर्क करे। ऐसे यहाँ तमाम सारे ऐसे घर हैं जहाँ पर इसी तरीके का एक छोटा सा पोस्टर लगाया गया और साफ तौर पे मकान बिकाऊ है। ये एकलौता मकान नहीं है जो यहाँ पर बिकाऊ है, उसके अलावा तमाम सारे ऐसे जो मकान है वो बिकने के लिए तैयार है और साफ तौर पर जो मकान के मालिक वो भी यहाँ पर मौजूद, उनसे बात करेंगे। सर, क्या कुछ वजह है, क्यों आप लोग मकान बेचना चाहते हैं?
यहाँ पे एक पीछे नाला है जिसके ऊपर की लोगों ने कब्जा कर रखा है, उन्होंने यहाँ पे अराजकता फैला रखी है। यहाँ पे हमारे घर की लड़कियाँ, हमारे घर के बच्चे यहाँ पे अकेले निकल नहीं पाते हैं। लड़कियों ने ये तक कह दिया कि हम लोग घर से निकलेंगे नहीं, और इन एकदम अराजकता फैला रखी है। यहाँ पे बैठ के शराब पीते हैं, यहाँ पे पूरे मोटरसाइकिलें और अपनी गाड़ियाँ, ठेले, रिक्शे खड़ा करते हैं।
सब कुछ एक शब्द है, सब कुछ सब
मना करो तो गालियाँ बकते हैं।
कॉलोनी का डिमार्केशन है वो।
कुछ होता है।
कितने सालों से आप लोग रह रहे हैं? कुल आपके जैसे कितने परिवार यहाँ पर रहते हैं?
मेरा ये मकान लगभग 35 वर्ष से है,
भैया मैं रह रही हूँ 45 साल से, अब बताइए
ये 45 साल से रह रहे, मेरा घर लगभग 35 वर्ष से है।
77 से रह रहे हैं हम लोग सब 77 है।
मैंने तो अभी रिसेंटली 2011 में परचेज किया, मैं भी बेचना चाह रहा हूँ क्योंकि इतनी गाली गलौज, इतना झगड़ा, पर डे का झगड़ा है पीछे का। अगर किसी बच्चे का बर्थडे पड़ गया तो 12 बजे से पहले डीजे बंद नहीं होगा, इतनी दादागिरी है।
बंद नहीं होगा, पढ़ाई एग्जाम कुछ भी हो,
भाई आप समझिए कि आदमी थका हारा दिन भर व्यापार करके आए कि सुकून से घर में सोएंगे बच्चों को, बीवी के साथ। और यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही नींद लगने का नंबर है तो हो गुल्ला है, मारा इसको, पीटा उसको, ये किया, ऐसा होता है।
तो अपना गेट सोचिए, हम लोग अपना गेट नहीं बंद कर सकते, अपना गेट कैसे बंद कर ले? ये लोग रात में 12-1 बजे आ रहे हैं, चौकीदार को मार पीट रहे हैं, झगड़ा कर रहे हैं। एक बार तो मुझे तक दौड़ाते, फिर सब लोगों ने मुझे बचाया।
एक बार इसको पीटा गया।
हमारी सेफ हो जाए,
हमारी मेन एंट्रेंस कर दो। हम और कुछ नहीं चाहते सरकार से। एप्लीकेशन की बात करेंगे, हम इतनी एप्लीकेशन देते हैं, आप भी मालूम है सरकार बैठ के कुछ काम नहीं करती। मैं आज एक बात कहना चाहता हूँ आप लोग माध्यम से, अगर यही रोड अगर मेन रोड होती और यहाँ पे एक पान की गुमटी चाय का होटल होता, VIP movement DM SDM निकल लेते तो वो हटा दिया जाता।
हमारी सेफ हो जाए।
ये बात एकदम सत्य बोल रहा हूँ मैं, लेकिन यहाँ तो कोई आता नहीं।
तो करीब 51 परिवार है यहाँ पर रहते हैं, सालों से यहाँ पर रहते हैं। और साफ तौर पे अगर बात करें तो उन्होंने अपनी गाड़ी कमाई से घर बनाए हैं और कहीं ना कहीं उनकी एक उम्मीद थी कि अपने परिवार के साथ सुख शांति के साथ रहेंगे। लेकिन पास में एक नाला बहता है, उस नाले पर तमाम सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अतिक्रमण करके वहाँ पर अपने घर बना रखे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि कभी भी आवागमन होता है लोगों का, कभी भी गाली गलौज की जाती है, यहाँ तक कि जो परिवार के लोग हैं उनका आना जाना पूरी तरीके से दूभर रहता है। सबसे बड़ी शिकायत यह है कि तमाम सारे लोगों को, जिम्मेदारों को शिकायत की गई, लेकिन अब तक कुछ भी नहीं हुआ। फिलहाल अभी उम्मीद लगा के बैठे हैं कि शायद इनकी कोई सुनेगा, इनकी जो को तकलीफ है वो दूर होगी। लखनऊ का महानगर इलाका है और ये वो कॉलोनी है जिस कॉलोनी के लोग परेशान हैं। और साफ तौर अगर बात करें तो इस कॉलोनी के पास में एक नाला है, उस नाले पे अवैध निर्माण हुआ है, अतिक्रमण हुआ हुआ है, जिसकी वजह से वहाँ पर जो लोग हैं उनके यहाँ रहने की वजह से जो स्थितियाँ वो ख़राब हो चुकी हैं। वो लोग कभी आवागमन करते हैं, कभी भी ऐसी स्थितियाँ बना देते हैं जो कि कहीं ना कहीं उसको सही नहीं ठहराया जा सकता। बीजेपी के नेता हैं वो भी यहीं रहते हैं, हमसे बात करें तरुण गुप्ता जी। सर ये बताइए, आप तो भारतीय जनता पार्टी में हैं, प्रदेश में सरकार है, देश में सरकार है, उसके बावजूद भी आपके आसपास ऐसा माहौल है।
असल में क्या है ना कि अब इनकी संख्या बल ज़्यादा है। हम लोगों के यहाँ 51 परिवार में मैक्सिमम सब बुजुर्ग लोग हैं, जिसमें 10-15 लोग तो मकान बेच के इसी समस्याओं की वजह से चले भी गए। मगर ये है कि भाई अब हमारे घर के ठीक पीछे ही का ये नाला है। हम जैसे अपना कारोबार निपटा करके घर पे आए सुकून से रहने के लिए, सोने के लिए, और पता लगा ये आए दिन का झगड़ा होता, मारपीट होता है और आदमी सही ढंग से सो नहीं पाता है। अगर किसी का बर्थडे पड़ गया तो 12-12, 1-1 बजे तक इतने तेज़ स्पीकर बजाएंगे कि रहना जीना हराम हो गया। और उसके बाद में यहाँ पे सैकड़ों मोटरसाइकिलों का जमावड़ा रहता है, डिमार्केशन हो गया है, जो भी आता है मोहल्ले में उसको बताना पड़ता, सबसे पीछे आ जाइए, सैकड़ों मोटरसाइकिल खड़ी होंगी, वहाँ से लेफ्ट मुड़ जाइएगा तो हमारे घर पहुँच जाएंगे।
मैं जानना चाहूँगा, सीसीटीवी लगाए हुए हैं, ये कैमरे लगे हुए जो हर दिशा की तरफ उनकी नज़र है, तो ये कैमरे क्यों लगाए आपने?
ये हमने अपनी सेफ्टी के लिए लगाए थे, मगर ये सेफ्टी भी बेसेफ्टी हो जाती है क्योंकि इसके तार तोड़ दिए जाते हैं, कभी इसके डायरेक्शन को चेंज कर देते हैं, ऐसे गलत जो है चीज़ें होती हैं।
कैमरे कराए गए सही, सब तोड़ देते हैं।
कोई भी कैमरा ढंग से चलने नहीं देते हैं। ये शर्मा जी का मकान बगल में है, पहले इनकी 5 फीट की बाउंड्री थी, आज देखिए उतना ऊंचा मजबूर हो गए कि जो है इधर से लोग दारू पी के शीशी बोतल सब उनके तरफ फेंक देते थे। इतना बुजुर्ग आदमी सब इतना परेशान है, आदमी क्या करे, कहाँ जाए, मजबूरी में हमें मकान बेचने के लिए।
आप लोगों के घरों के पास में ही पुलिस लाइन है जहां पर पुलिस के तमाम सारे जो लोग हैं वो रहते हैं, पुलिस के अधिकारी रहते हैं बाकायदा। अगर बात करें तो जो लखनऊ के पुलिस कमिश्नर है उनका भी वहां आना जाना रहता है। क्या आप लोगों ने वहां तक शिकायत नहीं की इन सब की चीज़ों को लेकर?
बहुत बहुत शिकायत की, कम से कम ढेरों शिकायतों का अंबार है मुख्यमंत्री पोर्टल पे।
इतनी है इन राइटिंग आज से नहीं, कम से कम 10-15 साल से चल रही है, लेकिन कभी
कभी कोई देखने आया कभी किस हालात में है आप लोग?
कोई देखने आता है कहीं जांच में नहीं, कुछ नहीं। इस पे आजकल के कितनी बार जो है समझ लिए इस नाले की सफाई का बिल पेमेंट हो चुका है। आप जाके देखिए किस स्थिति में नाले पे सफाई हो सकती है, कौन सी ऐसी मशीन है जिससे हो सकती हो।
तो सब फर्जी बिल भी पास हो जाते हैं। तो उससे ही होता है कि हाँ, जब बिल सफाई हो रही नाले की तो नाला होगा ही।
तो जाहिर है तमाम सारी समस्या है, जिन समस्याओं को लेकर लोग परेशान हैं। हालांकि नगर आयुक्त अभी कुछ देर पहले यहाँ पर आए थे और लोगों से मुलाकात की है, फिलहाल भरोसा दिलाया है, लेकिन ये देखना होगा क्या भरोसे में कुछ आगे निकल कर आता है, क्या इन लोगों की जो तकलीफ है वो शायद कुछ दूर होती है। संदीप के साथ रवि कुमार, इंडिया न्यूज़ लखनऊ। लखनऊ के महानगर इलाके के 51 परिवार ऐसे हैं जो मकान बेचना चाहते हैं और उन्होंने बाकायदा उसके लिए इश्तहार लगा रखा है। ये वो नाला है जिस नाले के आसपास तमाम सारे ऐसे घर बने हुए हैं जिनको लेकर विवाद है और साफ तौर पर अगर बात करें तो करीब सैकड़ों लोग यहाँ पर रहते हैं और सालों से रहते हैं। करीब करीब कुछ परिवार ऐसे हैं जो 50 साल से यहाँ पर रह रहे हैं। उनका क्या कुछ कहना, उनसे बात करेंगे कि जो लोग यहाँ पर रहते हैं और उनके साथ जो भी उनकी शिकायतें हैं, उनकी शिकायतें क्या हैं और उनका क्या कुछ कहना है। ये बताइए क्या कुछ आपको कहना है इस बारे में, क्योंकि जो उधर के जो लोग हैं वो आपने सब सुन लिया कि 51 जो परिवार है वो मकान अपना बेचना चाहते हैं, आप लोगों की वजह से वो लोग परेशान हैं, आपको क्या कहना है?
हमें क्या, हम 40-50 साल से यहाँ रहते हैं, अपना जीवन व्याप्त करते हैं मजदूरी करके, और यहाँ पे ये लोग हमेशा ये चाहें कि इन लोगों को मलिन बस्ती यहाँ से हटा दें। केवल ये इस पर्पज से ये लोग हम लोगों से विद्रोह करते रहते हैं, कभी कोई सहायता कोई मदद करते नहीं हैं, और उल्टे हमेशा यही चाहते हैं कि हमेशा ये यहाँ से निकल जाएं। अच्छी बात है, ये लोग
लेकिन वो लोग तो कह रहे हैं कि आप लोग जो यहाँ पर शराब पी जाती है, लोग कभी भी आते जाते हैं, लोगों को परेशानी होती है, क्या आपको कभी लगा ऐसा कुछ हो रहा है?
ऐसा कुछ नहीं होता है। इनके दर्जनों CCTV लगे हुए हैं, एक को अपना देख के उसमें जिसको बता दें उसको हम लोग भली बात दंडित करेंगे, वो उससे ज़्यादा वो दंडित करें।
ये लोग तो खुद ही कह रहे हैं कि लोग कभी भी रात में 12 बजे 1 बजे तक पार्टी करते हैं, लोग आते जाते हैं, और अगर बात करें तो कैमरे भी लगाए गए, उनके भी तार काट दिए गए।
जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये लोगों ने फर्जी का एक बोर्ड लगा दिया है कि मकान बिकाऊ है, और ये सब करके क्या मिलेगा हम लोगों को? हम लोग गरीब परिवार हैं, इनसे टकरा के या कभी लड़ाई करके कुछ सुखी नहीं रह सकते।
दादा कितना साल हो गया आपको यहाँ रहते हुए?
हाँ, करीब 50 साल हो गया।
तो ये जो शिकायत इन लोगों की आपने सब सुन ली होगी, क्या शिकायत है इनकी, कभी बातचीत की क्या, कभी क्या कुछ इसका रास्ता होना चाहिए?
ये कोई हमसे लोगों के रास्ता नहीं, वही मीडिया को बुला करके उछाल रहे हैं मामला कि किसी तरह ये मलिन बस्ती को साफ कराएं। पहले गेट लगता था, हम लोग रुकवा देते थे कि उसके बाद में फिर किसी कारणवश वो गेट लग गया। हम लोग करीब 40-50 साल से सर रह रहे हैं और लौट करके लाल जी टंडन का लिखा हुआ हमारे पास वो सर्टिफिकेट भी रखा है जो कि कहाँ है।
हाँ बताइए बताइए
तो
जी,
हमारे पास जो है तो बिजली बिल है, बिजली बिल है और मतलब
क्या कागज है दिखाइएगा जरा। ये बिजली का बिल नहीं है, ये तो कोई चिट्ठी है, ये नगर निगम की चिट्ठी है, ये आपका नगर निगम का जो टैक्स देते हैं आप लोग नगर निगम का क्या है ये?
ये बिजली बिल नहीं है, ये नगर निगम के ये हाँ जी नहीं, ये है लिखा हुआ कि
ये चिट्ठी में क्या क्या बताइए जरा, इसमें क्या क्या है इसमें?
रुक जाओ।
सर ये देखिए, ये बिजली बिल है हमारा 50 साल पुराना।
बिजली का बिल आप लोग ये देखिए, ये बिजली का बिल है जो कि 50 साल पुराना है।
जी।
ये लोग इसको बाकायदा जमा भी करते हैं।
ये
उसके अलावा इनका जो राशन कार्ड है वो बना हुआ है लोगों का इसी पते पर, और ये जो जगह है वो साफ तौर पे इसी जगह को लेकर ये सारी बातें हो रही हैं।
हमारा राशन कार्ड है,
और ये राशन कार्ड बना हुआ है, आधार कार्ड बना हुआ है, और साफ तौर पर ये भी सामने नज़र आ रहा है कि जो तमाम सारे जो सरकारी जो दस्तावेज बनते हैं वो सब इन लोगों के पास में है।
ये आधार कार्ड है सर, ये सर ये पानी का बिल है।
ये बताइए जो कि अभी सारी बातें हो रही हैं, एक का बात ये भी कही जा रही है कि एक और रास्ता है आप लोगों के आने जाने के लिए, लेकिन बावजूद उसके आप लोग इसी रास्ते को अपनाते हैं।
जी जी नहीं, बहुत लंबा नाला है, देख लीजिए आप आके खुद ही इंक्वायरी कर लेंगे कि अगर रास्ता इधर से है होता तो हम लोग कभी इधर ना आते, कोई दिक्कत नहीं।
आप खुद देख लीजिए, कहीं भी कुछ नहीं ना।
रास्ता नहीं है, निरीक्षण करके देख लिया जाए, अगर हो तो।
अब सर वो रास्ता ऐसा अगर किसी की मिट्टी हो जाए तो उधर से नहीं कोई निकल सकता। अब मिट्टी हो गई आदमी, इतने लोग यहाँ है तो यहीं
और यहाँ पर भी देख ले, पैदल भी जाने
देख लीजिए आप
लोग
का रास्ता नहीं है।
लोग जाके उधर देख आइए जाके अंदर, जब आप लोग को अगर लगे तो आप लोग कहिएगा कि हम लोग गलत है कि सही है, क्योंकि हम लोग उधर भी पतली सी गली है और सब गरीब लोग अपना आश्वासन कर रहे हैं, आराम से रह रहे हैं, लेकिन रहने नहीं दिया जा रहा है यहाँ पर।
जो है।
हम लोग की अगर छोटी मोटी कोई बात हो गई तो ये हमारे मोहल्ले की बात थी और इनको इतनी बवाल बनाने की क्या ज़रूरत है।
क्या बात हुई, क्या थी बात?
बात कुछ नहीं, खाली थोड़ी सी ये मंदिर की बात यहाँ पास हो गई थी, उसी की लड़ाई झगड़ा चल रहा था और उनने अपना फायदा उठा लिया, उसका फायदा उठा लिया।
उसका फायदा इन लोगों ने उठा लिया, कॉलोनी वालों ने। उन लोगों ने देखा कि आपस में लड़ रहे हैं ना, इसलिए
खाली छोटी मोटी बात हम लोग मोहल्ले में समझ लेते, एक शख्स ने बाहर के लोगों को बुलाया तो वो शख्स के खिलाफ कार्रवाई चल रही है, सब कर रहे हैं लोग, तो हम लोग को क्यों परेशान कर रहे हैं ये लोग? कोरोना में हम लोग कहाँ जाएं, हम लोग कहाँ जाएं, सब लोग
इसी बात का वो मौका ढूंढ रहे थे ना।
उनको फायदा मिल गया इसी बात से।
लॉकडाउन में हम लोग कहाँ जाएंगे ये बताइए।
काम से बैठे हुए भूखी वैसे ही मर रही और ये लोग और
समस्या ज़रूर है, लेकिन दोनों पक्ष की अगर बात करें तो एक पक्ष का आरोप साफ तौर पे यह है कि जो मलिन बस्ती है यहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं वो साफ तौर पे वो यहाँ से देर रात पार्टियाँ करते हैं, अभद्र व्यवहार करते हैं, गाली गलौज करते हैं और एक अराजकता का माहौल है वो बना हुआ है। और अगर इन लोगों की बात करें तो नाला एक बड़ा सा बना हुआ है, उस नाले पे तकरीबन 100 से ज़्यादा परिवार है वो यहाँ पर रह रहे हैं। और अगर बात करें तो करीब 40 से 50 साल उनको यहाँ पर रहते हुए हो गए, जैसा इनका कहना है। तमाम सारे जो दस्तावेज है वो भी इनके पास मौजूद हैं। सबसे बड़ा सवाल ये है कि अब इस पूरे मामले में कौन क्या कार्रवाई करेगा, क्योंकि अगर बात करें तो जो माहौल बिगड़ने की बात है वो सारा जिम्मा पुलिस के पास है, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर पुलिस के पास होता है। उसके बाद अगर बात करें तो जो अतिक्रमण की बात है वो सारा नगर निगम के पक्ष में। अब ये देखना होगा इस पूरे मामले में क्या कुछ निकल कर आता है। संदीप दुबे के साथ रवि कुमार, इंडिया।
इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना, लेकिन लगातार बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।